studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हिस्ट्री की मिस्ट्री को समझ पाना थोड़ा सा ट्रिकी है, पर हमें आपको, हम सभी को इंटरेस्ट आता है, खासकर बात जब ऐसे पीरियड की हो जिसके रिटर्न रिकॉर्ड्स या एविडेंसेस हमारे पास नहीं हो, यानी कि हम बात कर रहे हैं प्री हिस्टोरिक टाइम की। अब आप जीएस में अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या फिर आप सामान्य ज्ञान के अंतर्गत, जनरल अवेयरनेस के अंतर्गत आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ना भी कर रहे हो, तो इतना तो आपको पता ही है कि पूरे के पूरे, अ, जब हम समय चक्र को पढ़ते हैं, घटनाओं के चक्र को पढ़ते हैं ऐतिहासिक दृष्टिकोण से, so we divide it into three different zones. एक आपका हिस्टोरिक पीरियड, एक आपका प्रोटो हिस्टोरिक और तीसरा प्री हिस्टोरिक पीरियड। हिस्टोरिक पीरियड वो जबकि रिटर्न रिकॉर्ड्स, एविडेंसेस आपके पास सब कुछ मौजूद है, है ना। इंडिया के टर्म्स में आप बात करो तो बुद्धिस्ट जो लिटरेरी रिकॉर्ड्स हैं वो भी मौजूद है, कई सारे जो ट्रैवलर्स इंडिया में आए, फॉरेन ट्रैवलर्स, उनके रिकॉर्ड्स हैं, जो अशोकन एडिक्ट्स हैं, जो कई सारी सील्स हमें मिली है, न्यूमिस्मेटिक्स जो एविडेंसेस होते हैं यानी कि करेंसी, कॉइन्स, ये सारे एविडेंसेस भी हमारे पास हैं और कई सारे, अ, जो इंडिजीनियस वर्क्स हैं। Proto historic period which is, uh, Indian context में अगर आप बात करते हो तो ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन जो हमारी है, इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसके द्वारा देखने को मिलता है। आप धोलावीरा नाम की जो साइट है वहां पर एक साइन बोर्ड के मदद से हमारे पास ये एविडेंस तो है कि हाँ स्क्रिप्ट थी, लोग लिख रहे थे, भाषाओं का इस्तेमाल हो रहा था वहां पर, और जो अलग-अलग सील्स दूसरे जो साइटों से हमारे पास, uh, एविडेंसेस आए हैं वो भी है, पर उसको डिसाइफर नहीं किया गया, हमें उसके बारे में पता नहीं कि उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है। Unlike the Mesopotamian and other civilization, uh, जिनके जो स्क्रिप्ट है उनको डिसाइफर कर लिया गया, हमें पता है कि उस पर लिखा गया। इंडस वैली के केस में ऐसा नहीं हो पाया। बहुत सारा काम हुआ है, uh, सांख्यान साहब का काम है, एस्को पैरपोला का काम आप उसके ऊपर देख रहे हो, but still that is the realm of conclusion, confusion. Pre historic time frame में आप जाते हो तो ये सारी चीजें ब्लैंक। मतलब क्या है कि आपको रिलाई करना है आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस के ऊपर। इस तरीके के जो बैकग्राउंड में आपको पत्थर दिखाई दे रहे हैं, स्टोन्स दिखाई दे रहे हैं, है ना, इनके ऊपर आपको रिलाई करना होता है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप थोड़ा सा आगे आते हो, जिस समय की हम बात कर रहे हैं नियोलिथिक, नियोलिथिक से पहले आपका मीजोलिथिक आता है, तो यहाँ पर इवन अपर पेलोलिथिक, अ, जो कल्चर्स हैं वहां पर क्या हो गया, स्टोन एज ड्राइंग्स। मध्य प्रदेश में अगर आप रहते हो, नहीं भी रहते हो तो आपने सुना होगा भीमबेटका, पंचमारी, कई सारी आपकी जो, अ, रॉक आर्ट है वो भी हमें कल्चर के बारे में बहुत कुछ बता रही होती हैं। अभी फिलहाल न्यूज़ में एक साइट है इंडिया के अंदर, खासकर नॉर्दर्न इंडिया में, Bihar का जो स्टेट है, आप में से अगर कोई Bihar से है तो डेफिनेटली आप इस रीजन को जानते होंगे। Chirand नाम की ये साइट है और ये Chirand की जो साइट है कहां पर लोकेटेड है, सारण डिस्ट्रिक्ट जिसको आप कहते हो, आई थिंक इसको छपरा भी बोला जाता है Bihar के अंदर में, जो छपरा, छपरा डिस्ट्रिक्ट है, और, अ, वहां पर ये नियोलिथिक सेटलमेंट बहुत पहले, आज की बात नहीं है, लगभग 200 साल से ज़्यादा पहले इनके डिस्कवरीज हुई थी, इनिशियल वर्क इसके ऊपर किए गए थे। अभी वर्तमान में न्यूज़ में इसलिए क्योंकि एक तो ये इंपॉर्टेंट साइट है, cultural कंटिन्यूटी हमें दर्शाती है, ऊपर से इसकी जो हालत है, जो गंगा माता का जो पानी है और जो रिवर बेड का वहाँ पर आप देख रहे हो, ट्रांस-, ट्रांसलेशन देख रहे हो, उसकी वजह से जो साइट है इसके कई सारे एलिमेंट्स हम लूज अप कर रहे हैं। ऑलराइट, सो प्रिजर्वेशन की जो बात है कि वायद है वो वहां पर शुरू हो जाती है। सेल्वेज Anthropology अपना काम दिखाने लगती है। अगर आप Anthropology में हो तो आपको इस सब का बिल्कुल मतलब पता होगा। नाउ अगर हम neolithic period ऑफ इंडिया को देखते हैं तो हर एक रीजन अपनी कुछ ना कुछ विशेषता को दिखा रहा होता है, है ना। हर एक रीजन का मतलब क्या है, नॉर्थ वेस्ट ईस्ट साउथ, सबके अपने अपने अनोखे किरदार हैं यहाँ पर। नियोलिथिक का आई होप आप मतलब समझते होंगे, नवपाषाण युग, अगर मैं गलत नहीं हूं, अगर गलत हूं तो आप बता दीजिए कमेंट में, बट आई थिंक जहां तक मुझे ध्यान में नवपाषाण युग कहते हैं। स्टोन एज को हम पाषाण युग कहते हैं, है ना। और पी एफ सोहम, वॉर्सो, सीजे थॉम्सन जैसे स्कॉलर्स ने टाइम फ्रेम को, एंटिक्विटी को डिवाइड किया हुआ है स्टोन एज, ब्रॉन्ज एज और आयरन एज के पैमाने पर। अब इसमें जो सबसे पहला और सबसे पुराना जो टाइम फ्रेम है उसको आप स्टोन एज कहते हो। स्टोन एज इसलिए क्योंकि जो इंप्लीमेंट्स आपको मिल रहे हैं, जो आर्टिफैक्ट मिल रहे हैं, वो ज्यादातर किसके बने हुए हैं, पत्थरों के बने हुए, स्टोन्स के बने हुए हैं। That is why it is stone age और, अ, जिसको हम पाषाण युग कहते हैं। ग्लोबल सेंस में अगर आप बात करते हो तो हमारे पास जो प्रेजेंट डेट है that is in north of 3.3 million year ago, यानी कि 33 लाख साल से भी ज्यादा पुराना है। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में जब आप बात करते हो तो 1.5 लाख मिलियन यानी कि 15 लाख साल पहले अतिरमपक्कम की एक साइट है, अ, मद्रास के विसिनिटी में, वहां पर हमें ये पर्टिकुलर डेट्स मिल रही होती है। पर ये बात हो गई किसकी, लोअर पेलियोलिथिक की। आप लोअर पेलियोलिथिक से आप नीचे उतरो, मिडल, मिडल से फिर आओ उप, अ, अपर पेलियोलिथिक, फिर मीजोलिथिक के ऊपर आओ, एंड फाइनली आपका नियोलिथिक टाइम फ्रेम आता है जो कि शुरू हुआ है होलोसीन के ऑनसेट पे। अब होलोसीन क्या है, हिस्ट्री वाले बच्चे, Archaeology वाले बच्चे तो जान रहे होंगे, पर जो इन दोनों से जुड़े हुए नहीं है या जिनको नहीं पता हो, जो प्रेजेंट इपॉक जिसके अंदर में हम रह रहे हैं, जो टाइम फ्रेम जो आज से 11,000 साल पहले माना जाता है कि स्टार्ट हुआ था, जब कंडीशंस काफी ज्यादा सूटेबल हो गई थी। किसके लिए, पतंग उड़ाने के लिए नहीं, कंडीशंस यहां पर एग्रीकल्चरल सेटल्ड लाइफस्टाइल को फॉलो करने के लिए काफी ज्यादा बेहतर रूप से स्टैब्लिश हो चुकी थी। ठीक है, मतलब क्या है, इसके पहले आप देख रहे हो कि हम करते क्या थे, हमसे मतलब है आप और हम नहीं, हम तो थे ही नहीं तब, जाहिर सी बात है, ऑलराइट, हम तो अब से मे बी, अ, 30 साल पहले भी नहीं थे, ठीक है। बट जो उस समय का इंसान था भारत में या फिर कहीं भी और, भारत की क्यों बात, neolithic period तो हर जगह पे था, neolithic age हर जगह पर थी। तो बेसिकली हम क्या कर रहे थे, we were relying upon other subsistence strategies like hunting and gathering, fishing, collection, pastoralism, herding, ये सब कर रहे थे मीजोलिथिक टाइम फ्रेम तक। बट जब नियोलिथिक आता है तो आप क्या हो जाते हो, सेटल्ड हो जाते हो, एग्रीकल्चर को फॉलो करने तो कल्टीवेशन के ऊपर आप आ जाते हो। तो इंडिया में भी ये सारे चेंजेस आए और इसके एविडेंस जब हम ढूंढने गए तो थोड़ी सी दिक्कत थी, बहुत पुरानी डेट्स हमारे पास थी नहीं, बट ग्रेजुअली हमें कई सारी डेट्स मिलने लगी। और एक इंपॉर्टेंट डेट हमें ये जो छपरा का रीजन है, आ, उसमें से ये जो साइट आपको निकलते हुए देखने को मिली जिसको Chirand बोलते हो आप, यहां से मिले। अब इस साइट की जो अर्लीस्ट हमारे पास लेयर जो डेट्स मौजूद है, नियोलिथिक डेट्स, वो समवेयर अराउंड 2500 बीसी के आसपास की है, है ना। The same amount of date that we are also getting from the Neolithic of Kashmir. Kashmir के रीजन में भी जब आप डेट्स को एनालाइज करते हो, there are two important sites, Gufkral and Burzahom. इन दोनों साइट पे भी आपको लगभग अर्ली पीरियड 2500 बीसी के आसपास का मिलता है।
तो ये पहले बहुत बड़ी अचीवमेंट थी हमारे लिए, क्योंकि इतनी पुरानी डेट्स मिलना हमारे लिए एक सेटिस्फैक्शन का विषय था। पर बाद के समय में हम यहीं तक नहीं रुके। रिसेंट टाइम में, रिसेंट डेकेड्स में we have identified two more sites which are also in the vicinity of the state of Bihar. Bihar का जो दूसरा भाई है, अब बड़ा कहो या छोटा कहो वो आपके ऊपर है, है ना। उत्तर प्रदेश के रीजन में एक जो उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं आदित्यनाथ बिष्ट साहब, उनकी जो कंस्टिट्यूएंसी है गोरखपुर, वहां पर एक साइट मौजूद है। संत कबीर नगर एक जिला पड़ता है, उसके पास में एक साइट मौजूद है जिसको आप कहते हो लाहुरा देवा। एंड देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू साहब, उनकी कंस्टिट्यूएंसी इलाहाबाद के पास फूलपुर सीट आपको पता होगी, वहां पर बेलन वैली के विसिनिटी में एक साइट है जिसको आप कहते हो Koldihwa. Now this particular, these two sites are giving us dates in north of 5500 BC, यानी कि डबल से भी ज्यादा, जो Chirand, गुफराल, बुर्जहोम जैसी साइट दे रही है उससे डबल से भी ज्यादा है, है ना। और राइस कल्टीवेशन के दुनिया में जो सबसे पुराने एविडेंसेस हैं उसमें से एक ही है। सबसे पुराने मत कह दीजिएगा, चाइना के पास इससे भी पुराने एविडेंसेस हैं, है ना, पर आसपास का ही मामला है, बहुत बड़ी बात अब नहीं रह गई। जब हम ढाई हज़ार पे थे, चाइना सात हज़ार के आसपास था, तो बहुत बड़ा गैप था, but gradually this gap is getting fulfilled. और रिसर्चर्स हो सकता है नए डाटा को जब लाएंगी तो हम और भी ज़्यादा करीब होपफुली होंगे। अब हर एक साइट जो इंडिया में है, नॉर्थ वेस्ट साउथ ईस्ट, इनकी अपनी अपनी खूबी है जो लेक्चर्स में हम डिस्कस करते हैं। पर Chirand जो कि नॉर्थ इंडिया में आती है उसकी क्या खूबी है? इस साइट की ये खूबी है कि ये आपको एक cultural कंटिन्यूटी दिखाती है, है ना। cultural कंटिन्यूटी मतलब कोई भी सीरीज टूटी नहीं, एक चेन बनी हुई है, starting from the Neolithic period to the medieval history, लगभग हजार बारह सौ बीसी तक, सॉरी एडी तक, बीसी नहीं एडी तक। यानी कि आपका जो इन्वेजन था भारत में बाहरी ताकतों का, वो शुरू हो चुका था। उसके बाद भी ये साइट आपको वहां पर आर्टिफैक्ट्स को शोकेस कर रही है, हिस्ट्री को दर्शा रही है। और शुरू कब से हुआ है सिलसिला? लगभग ढाई हजार बीसी के आसपास, यानी कि मोर देन 4000 इयर्स की cultural कंटिन्यूटी आपको देखने को मिलती है, है ना। समवेयर अराउंड 4000 बीसी की आपको cultural कंटिन्यूटी देखने को मिल जाती है। ढाई हजार साल उधर और 1500 एडी तक का जो समय है, दोनों को मिलाओगे आप तो 4000 के आसपास आपका समय अवधि देखने को मिलती है। यहां पर अब हम बात कर लेते हैं कि इस साइट का इतिहास क्या है। जो अर्लीस्ट इसके ऊपर एक्सकेवेशन किए गए, जो डिस्कवरीज थी, they, they were dating back to the late 1800s, है ना। 1800 के अंत में लगभग आप कह सकते हो कि समवेयर नियर नाइनटीन सेंचुरी, नाइनटीन हंड्रेड्स वहां पर कई इंपॉर्टेंट आपको आइडेंटिफिकेशन मिलने लगा। यानी कि पहली बार जब ढूंढा गया वो दूसरा समय था, है ना। उस समय कुछ बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर मिडीवल हिस्ट्री के आसपास के आपको मिले थे, अर्ली मिडीवल हिस्ट्री के जो आपको आर्किटेक्चर है वो आपको मिले थे। पर बाद में जब इसका एक्सकवेशन किया जाता है, सेम समय जब इंडिया चाइना के साथ वॉर में मश, मशहूर था, ठीक है, उन्नीस सौ बासठ के समय की बात है। उन्नीस सौ बासठ के समय ये पर्टिकुलर साइट को एक्सकवेट किया जाता है, एक्सकवेट करता है directorate of archaeology and museum Bihar, site Bihar में है तो। और एक बहुत ही प्रोमिनेंट आर्कियोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम है एफ आर आल्चिन। इन्होंने कहा इस पर्टिकुलर साइट के लिए उस समय में, है ना, बहुत पहले, क्योंकि one of the earliest site Neolithic site थी इंडिया में उस समय, तो उन्होंने कहा कि ये rising sun of Neolithic culture in India है। ऑलराइट, और आपको सबसे early evidences of Neolithic settlements दिखाती है, at least in the northern part, जो यूपी Bihar का जो रीजन है उस रीजन में one of the earliest settlement को दिखाती है, जो cultural कंटिन्यूटी को भी शोकेस कर रहा है। आगे बढ़े उससे पहले आपको बताना जरूरी है कि प्रेजेंटली आप जब वीडियो को देख रहे हो, we are started with our February batch. Anthropology the safest optional, the shortest optional, और एक ऐसा ऑप्शनल जिसको लेकर के टॉपर्स अच्छे मार्क्स को स्कोर कर रहे हैं और हर साल टॉप टेन में अच्छी खासी रैंक आ रही है, है ना। दूसरे ऑप्शनल है टॉप थर्टी, टॉप ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, hundred की बात करते हैं कि इतने सिलेक्शन हो गए उतने हो गए। Anthropology टॉप टेन में चार चार दे रहे हैं। खास बात क्या है, वो Anthropology के बच्चे भी नहीं, कोई इंजीनियरिंग छोड़ के आया है, कोई ह्यूमैनिटीज छोड़ के आया है, कोई लॉ छोड़ के आया है, कोई पॉलिटी छोड़ के आया है, कोई ज्योग्राफी छोड़ के आया है, कोई एमबीबीएस की डिग्री से मेडिकल से भी कई सारे बच्चे आते हैं। तो this is the optional जो कि सबके लिए कॉमन ऑप्शनल है। नो मैटर बाकी सब्जेक्ट में होता है कि आपका बैकग्राउंड ठीक है कि नहीं है, आपने हो सकता है बचपन उतनी पढ़ाई ना की हो, आपको बेसिक से स्टार्ट करना है। पर ये ऐसा सब्जेक्ट है जो स्टार्ट ही होता है ग्रेजुएशन के level, you will starting with the graduation level. So आपको ये नहीं सोचना है कि अरे कुछ छूटा तो नहीं, बचपन में मैंने ऐसा कुछ खेल कूद में तो नहीं रह गया, को करिकुलर एक्टिविटीज में तो नहीं रह गया, ऐसा कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो बैचेस हमारे स्टार्ट हो चुके हैं फिफ्टीन से। आप वीडियो को देख रहे हो तो हमारी ओरिएंटेशन क्लासेस चल रही हैं। इस बैच के अंदर में आपको सब कुछ मिल रहा है, everything is included. Live lectures और रिकॉर्डेड लेक्चर्स तो मौजूद ही हैं, प्लस मेरे हिसाब से सबसे आपके लिए इंपॉर्टेंट ज़रूरी चीज़ है वो होती है टेस्ट सीरीज। ये नहीं तो फिर क्या, ये पता तो चले आप कहाँ पर हो, कितने पानी में हो, कितनी तैयारी सही हो रही, कितनी गलत हो रही, अच्छी को अच्छी बताया जाएगा और बुरी को बुरी। तो आठ sectional four full length paper आपके यहाँ पर इंक्लूडेड है, और उसका सिर्फ ये नहीं कि टेस्ट करके छोड़ दिया, इवैल्यूएशन तो होगा ही टाइमली, बताया जाएगा गलती क्या है, सुधारना कहाँ पर है। दूसरी चीज़ क्या है कि आपको मॉडल आंसर्स भी मिलेंगे एंड उसके बाद इसका डिस्कशन भी होगा पूरे एक टेस्ट का। ऐसा नहीं कि देख करके आप छोड़ दिए, कोई पूछने वाला नहीं है ना। तो कंप्लीट यहाँ पर हैंड होल्डिंग आपको देखने को मिल रही है। आप ज्वाइन कर सकते हो बैचेस को, फिफ्टीन ट्रिपल नाइन में प्राइस के साथ अवेलेबल है। हाँ, USLIVE का कोड लगाना मत भूलिएगा। क्यों नहीं भूलिएगा? क्योंकि जब इस कोड को आप लगाओगे तो आपका दो काम होगा, एक तो मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, और दूसरा क्या है, पर्सनलाइज ऑप्शनल की गाइडेंस भी आपको मिलती रहेगी थ्रू सोशल मीडिया, जो कि अदरवाइज आपको नहीं मिल पाती। तो जैसे ही आप USLIVE का अगर इस्तेमाल कर रहे हो एनरोलमेंट के समय studyiq के किसी भी कोर्स पे, तो आप उस गाइडेंस को अवेल करने के लिए आप मुझे सोशल मीडिया पे पिंग कर सकते हो, मैसेज ड्रॉप कर सकते हो, आईडी अभी आपको बता दूंगा। ऑलराइट, खासकर अगर आप P2I वगैरह बैचेस में आप पहले से एनरोल्ड हो तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल सकते हैं यहाँ पर। तो do get in touch if you are already enrolled in the P2I batches of studyiq, further discount भी आप अवेल कर सकते हो। और अभी मेरे ख्याल से 24 का टारगेट कर रहे हो तो आपके लिए सबसे जरूरी है प्रीलिम्स को ध्यान में रखना। तो सक्सेस इन प्रीलिम्स के बैचेस भी हमारे ऑन है, नाइनटीन February से बैच स्टार्ट हो रहे हैं। पूरा का पूरा आपका गाइडेंस, कुछ नहीं आपको सोचना है कि डायनेमिक में क्या पढ़े, स्टैटिक में क्या पढ़े, एनसीईआरटी कितनी देखे, दूसरे सोर्सेज कितने देखे, सब कुछ इंक्लूडेड है, एवरीथिंग इंक्लूडेड। 5999 में कोर्स आपका डिस्काउंट पे अवेल हो जाएगा जब आप अगेन इस कोड को इस्तेमाल करते हो, that is USLIVE, है ना। तो studyiq का कोई भी कोर्स हो ए टू जेड, हर जगह कोड आपको एक ही रखना है। अगेन अगर आप पूरी तैयारी कर रहे हो, टारगेट कर रहे हो आप 25 को, ऑलराइट, सो यहाँ पर हमारे जो P2I के बैचेस है, जो स्टैंडर्ड फाउंडेशन बैचेस है, उसके बैच भी स्टार्ट हो चुके हैं। और अभी शुरुआती जाहिर सी बात है बातचीत होगी, ओरिएंटेशन होते हैं, तो आप इस इंग्लिश बैच में, हिंदी भी इंग्लिश भी है, किसी में भी आप ज्वाइन कर सकते हो। 24,999 प्राइस है and the code is USLIVE। US live को आपको यहाँ पर भी इस्तेमाल करना है और मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा, प्लस आपको बाद में ऑप्शनल की आप सोचते हो तो सारी की सारी गाइडेंस सोशल मीडिया पे मिल जाएगी। अब USLIVE को आप लगाते हो तो आप कैसे मुझसे कनेक्ट हो सकते हो। USLIVE लगा करके जब कोड आपने अप्लाई किया, एनरोलमेंट ले लिया, तो आप इस इंस्टाग्राम आईडी के ऊपर मुझसे जुड़ सकते हो और मुझे आप मैसेज ड्रॉप करके बता सकते हो। I will be checking that. So Utkarsh Singh underscore here पे you can connect with me, directly drop a message. कोई भी मटेरियल चाहिए, सिलेबस देखना है, गाइडेंस चाहिए, पीवाईक्यू देखना है, फ्री मटेरियल को एक्सेस करना है, तो Anthropology recorded by Utkarsh Singh जो टेलीग्राम ग्रुप है वहां पर भी सारी चीजें मौजूद है। वापस आ जाते हैं हम Bihar में, है ना। Bihar के अंदर आते हैं जो Chirand की इंपॉर्टेंट साइट है, छपरा सरन डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। ये जब आर्कियोलॉजिकली एनालिसिस इसका किया गया तो it has unveiled, revealed in fact 5 different stages, पांच अलग अलग परत। मतलब आपको कि पांच अलग अलग परत लेयर्स का क्या मतलब है? जब आपने एक्सकवेशन करना शुरू किया, खुदाई करनी शुरू की, तो फर्स्ट लेयर थोड़ी दूर आपने डिग किया, एक लेयर मिली, फिर और आगे और आगे और आगे, ऐसे ऐसे जैसे जैसे आप खुदाई करते हुए नीचे जाते जाओगे तो आपको क्या मिलेगा, अलग अलग cultural लेयर मिलेगी। जो सबसे ऊपर है सरफेस के, आपके पाँव के तले, वो सबसे न्यू वाली होगी। इसको हम बोलते हैं लॉ ऑफ सुपर इम्पोजिशन। स्ट्रेटिग्राफी जब आप पढ़ते हो उसके अंदर लॉ ऑफ सुपर इम्पोजिशन ये कहती है कि सबसे ऊपर जो लेयर है, जो आपके पैर के जस्ट नीचे है, उसको जब आपने खोदा, वहां पे जो आर्टिफैक्ट होंगे वो आसपास के समय के होंगे। हो सकता है कल परसों आपने 2 रुपए का सिक्का गिरा दिया हो, वो जमीन के नीचे भी आपको मिल जाए, थैंकफुली, है ना, अगर आपका लग अच्छा हुआ तो, वरना किसी और को मिलेगा डेफिनेटली। पर अगर आप उसके नीचे जाते हो, सेकेंड लेयर में जाते हो, थर्ड लेयर में जाते हो, डिग करते रहते हो फर्दर, तो आपको पुराने समय के cultural deposit material वहां पर देखने को मिलेंगे। सो सिमिलरली जब archaeological लेयर्स को हम प्रेजेंट की लेयर को तो वहां पर इंपॉर्टेंस देने नहीं वाले, क्योंकि वो दो रुपए का सिक्का हमारे लिए हमारा टास्क नहीं है। पढ़ाई आप दो रुपए के सिक्के के लिए नहीं कर रहे हो, Archaeology को समझने के लिए कर रहे हो। तो जो सिग्निफिकेंट cultural लेयर्स हैं, खासकर प्री हिस्टोरिक लेयर, वो सबसे पुरानी जो है उनको आपने पीरियड वन के साथ में इंडिकेट किया। अब कलर बदल लेते हैं, है ना, although we are not गिरगिट बट स्टिल ये कलर बदलना आपके लिए थोड़ा सा बेटर होगा, आपको यहाँ पर दिखेगा। तो फाइव फोल्ड लेयर है और पीरियड वन जो है ये आपका नियोलिथिक है, नवपाषाण युग। इसके पहले के लेयर्स वहां पर नहीं है, यानी कि पेलियोलिथिक लेयर्स, मीजोलिथिक लेयर्स आपको नहीं देखने को मिलता है। इस नियोलिथिक लेयर को आप आइडेंटिफाई करते हो with the earliest food producing communities, है ना। अभी अब आपको बताएंगे कि क्या लोग कल्टीवेट कर रहे थे, किस चीज़ की खेती हो रही थी यहाँ पर। पीरियड टू में आप आते हो तो इसको चालकोलिथिक या कैल्कोलिथिक एज कहते हैं, जब आपके नियोलिथिक आ गया था, फूड प्रोडक्शन शुरू हो गया था, सेटल्ड हो गए थे, एक जगह पर घर बना के रहने लगे थे, पर साथ ही साथ कॉपर एज अ मेटल का यूज करने लगे। आगे आप आओगे तो आयरन एज का पीरियड आ जाता है। जब पीरियड टू खत्म हो रहा है तो आयरन एज का पीरियड, जिसको आप एक और नाम से, टैग से, based upon the pottery, pottery के नाम के हिसाब से इसको एक और नाम से जानते हो आप, हम इसको कहते हैं northern black polished ware, NBPW short में आप इसको कह सकते हो, what you will call NBPW। So ये आपकी तीसरी लेयर है। चौथी लेयर में आओगे तो आप हिस्ट्री के पीरियड में आ जाओगे, है ना, थर्ड बीसी के आसपास का जो टाइम है, इस टाइम फ्रेम में आप आ जाओगे। और फाइनली जो लास्ट लेयर है वो लगभग आज से हजार साल पहले की लेयर है, जिसको आप लेट हिस्टोरिकल एज कहते हो। अब एक एक करके इन लेयर्स को पढ़ते हैं। जो नियोलिथिक लेयर है, सबसे पहली जो लेयर है, इसको डेट किया गया है लगभग 2500 बीसी के पास। एग्जैक्टली 2500 बीसी के डेट नहीं देती है, उसके थोड़ी सी बात की डेट है, बट फिर भी it is very near to the proximity of 2500 BC। यहां पर आपको मिले क्या है, पहले तो ये अलुवियल डिपॉजिट जो गंगा के हैं उस रीजन में लोकेटेड है, और जो लोग हैं यहाँ पर वो एक सर्कुलर फैशन में घर बना रहे हैं। हम अब आजकल कैसे बना रहे हैं, आपको देखने को मिला है रेक्टेंगुलर हाउसेस बन रहे हैं मोस्टली, ऑलराइट। पर इस समय लोग सर्कुलर हाउसेस को बना रहे हैं with the help of wild reed. और हमें क्या मिला है, उनके अवशेष क्या मिले, तो बोन के बने हुए कई सारे टूल का ये लोग इस्तेमाल करते थे, और जो हाथी के दांत वगैरह होते हैं ना, आइवरी जो होता है, उसके बैंगल्स भी बनाते थे, यानी कि फैशन और ऑर्नामेंट्स में भी काफ़ी इंटरेस्ट था, तो बोन के कई सारे ऑर्नामेंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। फिर आपको बीड्स मिले हैं, है ना, कई सारे सेमी प्रेशियस मेटल के, जो कि हमें दर्शाता है कि एक किसी प्रकार का ट्रेड इनका था, ट्रेडिंग में भी ये इंडल्ज थे। ऑलराइट, सो बीड्स किस किस के मिले, chalcedony, agate, jasper, marble, chert, इन सब के आपको बीड्स देखने को मिले जो कि ट्रेड की तरफ इंडिकेशन करते हैं, यानी कि इस पीरियड में, इतने अर्ली पीरियड में किसी प्रकार की ट्रेड की प्रेजेंस जो थी वो थी। अब खाते क्या थे, है ना, हमने कहा एग्रीकल्चर कम्युनिटी थे, तो क्या चीज़ कल्टीवेट करते थे, जो हम आप करते हैं आज की डेट में मोस्टली वैसी चीज़ करते थे। तो राइस की, वीट की, बार्ले एंड मसूर की जो वेराइटीज हैं ये आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगी। Just a second, blue colour लेते हैं, मेरे ख्याल से थोड़ा सा और बेहतर इसके ऊपर दिखेगा, नहीं तो लाल में लाल, हाल बेहाल। चलिए, तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि जो लेटर पीरियड है आ, वो हमें कैल्कोलिथिक पीरियड के एविडेंसेस को देने लगता है। तो पहला जो पीरियड है that is around 25-2600 BC। बाद का पीरियड हमें कैल्कोलिथिक या कॉपर एज वाला देखने को मिलता है। इस समय में हम जब डेट्स को निकालते हैं तो वो डेट्स लगभग 2000 बीसी के आसपास की हैं, 1900-2000 बीसी के आसपास की है। यानी कि वो समय जब आपका आईवीसी यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो साइट्स हैं इनका क्या हो रहा था, डेक्लाइन आपको देखने को मिल रहा था, तब की डेट्स आपको देखने को मिलती हैं। और ये जो पूरी लेयर है ये कितनी बड़ी है, जो हमने कहा कि ना आप डिग कर रहे हो, खुदाई कर रहे हो, तो कितनी, ऐसा नहीं कि 10 सेंटीमीटर 25 सेंटीमीटर की लेयर है उतने में मिल जा रहा है, साढ़े पाँच मीटर की थिकनेस रखती है ये वाली पर्टिकुलर लेयर। और यहाँ पर भी हाउसेस कंस्ट्रक्टेड आपको देखने को मिले। थोड़ा सा बदलाव आ गया, रीड्स के साथ साथ यहाँ पर बैम्बू के हाउस हैं और उनके ऊपर मड का प्लास्टर जो है वो भी करने लगे, ये चीज़ भी वहां पर शुरू हो गई। घर के अंदर में सर्कुलर हर्थ्स, हर्थ यानी कि जिसको आप चूल्हे कहते हो, गांव घरों में आप जाते हो तो पहले आपको इस तरीके के मिट्टी के बने हुए कई सारे चूल्हे देखने को मिलते थे और उसके ऊपर पॉलिशिंग की जाती थी कई बार काउ डंग वगैरह से या फिर जो सॉइल है उससे, ताकि प्योरीफाई होए, है ना। तो ये सारी चीज़ों को आप देखते हो। नेक्स्ट सेकेंडरी ब्यूरियल्स भी हैं, अलग अलग प्रकार के ब्यूरियल जो होते हैं वो आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड में है, तो सेकेंडरी ब्यूरियल भी यहाँ पर प्रेजेंट आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद आपकी आयरन एज वाला जो समय है वो शुरू होता है और based upon the pottery that has been identified और excavated from this particular layer, it is called as the NBPW, northern black painted sorry polished ware. क्यों? क्योंकि पॉटरी का जो कलर है वो कैसा है, ब्लैक है। जिन जगहों पर मिल रहा है, साइट्स कहां पर मौजूद है, वो नॉर्दर्न इंडिया में आपको मौजूद देखने को मिल रही है। और इन साइट को हाई ग्लॉस पॉलिश दी गई है, चमक है, है ना। वो जो निरमा और घड़ी वाली पहले आती थी, जया और सुषमा, है ना, वो जिस तरीके का कपड़ा हो जाता था वैसी चमक है, बट वाइट चमक नहीं है यहाँ पर, ये ब्लैक चमक है, इसीलिए आपको ये ब्लैक पॉलिश्ड वेयर भी नाम इसको दिया जा रहा है। ऑलराइट, सो ये बेसिकली एनबीपीडब्ल्यू जो है वो लेटर वैदिक पीरियड के साथ एसोसिएटेड होती है ये साइट, है ना। और इस समय में आपको आयरन के इंप्लीमेंट्स, इंप्लीमेंट्स आर्टिफैक्ट देखने को मिल रहे हैं। क्या क्या मिल रहा है? सिकल्स, जिसको शायद आप एग्रीकल्चर से वाकिफ हो हिंदी टर्मिनोलॉजी तो हसिया शायद या हसुआ उसको कहा जाता है, जिससे ये सारी चीज़ों को किया जाता है ना। क्रिसेंट चंद्रकार का बेसिकली होता है, और कम्युनिस्ट और कई मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी वाली पार्टीज को आप देखोगे अक्रॉस द ग्लोब तो वहां पर भी ये यूज है, एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन को भी मार्क करता है। नेक्स्ट एक्सेस मिले हैं, एक्स यानी कि वो डिओ परफ्यूम आपको नहीं मिल रहा है, ठीक है, कुल्हाड़ी आई थिंक हिंदी में कहते हैं, है ना, कुल्हाड़ी फावड़ा कुछ तो कहते हैं, वो आपको देखने को मिल रहा है। प्लाव मिल रहा है, डैगर यानी कि जिसको आप खंजर कहते हो, चाकू से बड़ा, स्वॉर्ड से थोड़ा सा छोटा, लेंस, नाइफ और ब्लेड, ये सारी चीजें भी मिल रही हैं। बीड्स जो कि पहले मौजूद थी सेमी प्रेशियस स्टोन्स की बनी हुई, वो अभी भी है, प्लस उनके साथ साथ टेराकोटा की भी बीड्स यहाँ पर आने लगी, कई साइटों पे आपको देखने को मिल रही हैं। नाउ इस पर्टिकुलर लेयर में हमें बिलीफ के बारे में पता चलता है, लोगों का किसी प्रकार का नेचर के साथ बिलीफ था। क्यों? क्योंकि एनिमल के फिगर्स कई सारे मिल रहे हैं, है ना। स्नेक जो कि जो आकृतियां हैं, फिगरीन्स हैं, वो भी आपको यहाँ पर मिलने लगे हैं। एंड फर्दर डीप अगर आप एक्सकवेट करते हो तो आपको जो पीएमसी, जो कॉपर पंच मार्क कॉइन, जिसको पीएमसी कॉइन भी कहते हो ना आप, ये पीएमसी कॉइन्स भी आपको इस पर्टिकुलर लेयर में, लेटर लेयर्स में देखने को मिलने लगते हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फीचर है। घर की जो हमने बात की है ना, घर की आप यहाँ पर अगर बात कर लो तो उसमें भी आपको एक चेंज देखने को मिल रहा है, एक सेटलमेंट में चेंज है। बिल्डिंग मटेरियल पूरी तरीके से बदल के अब बेक्ड ब्रिक का इस्तेमाल लोग करने लगे। साइड में आप देखिए जो बेक्ड पके हुए जो ब्रिक है, है ना, उनका यहाँ पर लोग इस्तेमाल करने लगे। और मड की जो प्लास्टरिंग है वो तो अभी भी हो रही है। द लेटर पीरियड जो आपका पीरियड फोर है, ये हिस्ट्री में आ जाते हो, हिस्टोरिकल पीरियड में आ जाते हो। न्यूमिस्मेटिक्स के एविडेंसेस भी हमें कई सारे मिल जाते हैं। तो इसको आइडेंटिफाई किया गया अराउंड थर्ड सेंचुरी सी के आसपास से, फर्स्ट सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी सी के आसपास। और जो कुशन डायनेस्टी है, आपने हिस्ट्री में ज़रूर पढ़ी होगी, उसके साथ एसोसिएट किए गए हैं। इस समय में बड़ी बड़े जो सेटलमेंट हाउसेस कह लो या फिर जो बिल्डिंग्स हैं, है ना, रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स इनफैक्टली, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलने लगती हैं। बाकी जो हिस्टोरिकल पीरियड है वो हमारे लिए Anthropology और Archaeology के लिए उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है। ज़्यादा ज़रूरी कौन सा था? नियोलिथिक। बाकी हिस्ट्री तो आप हर जगह से पढ़ सकते हो, किताबें हैं, नॉलेज एक्सेस है। फाइनल जो पीरियड आता है, जो लेट हिस्टोरिक पीरियड है, दैट इज पीरियड फाइव। ये पीरियड आपको दो चीज़ें बताता है। एक तो ये कि लंबे समय से थर्ड सेंचुरी एडी के आसपास से लेकर के ये जो प्रेजेंट टाइम है जिसमें ये फिफ्थ लेयर देखने को मिल रही है, तब तक लगभग 600 साल के आसपास या उससे भी ज़्यादा समय तक ये साइट अनऑक्यूपाइड हुई और फिर वापस से ये रीऑक्यूपाई की, यानी कि लोग कहीं चले गए होंगे, है ना, और फिर वापस से यहाँ पर आते हुए आपको देखने को मिल रहा है। ऑलराइट, इस पर्टिकुलर समय में आपको एक पॉट मिला है इंपॉर्टेंट, जिसमें पांच गोल्ड के कॉइन देखने को मिल रहे हैं, जो जो कालचुरी डायनेस्टी के बारे में आपने पढ़ा होगा उस डायनेस्टी से बिलोंग करती है। इसकी डेट को निकाला गया तो लगभग एक हज़ार पचास याद कर लीजिए, फोर्टी फाइव एग्जैक्ट होने की जरूरत नहीं है, वन थाउजेंड एंड फोर्टी फाइव या फिफ्टी एडी के आसपास का ये समय दिखाती है। और कई सारे अनआइडेंटिफाइड स्कल्पचर्स मिले, हमें पता नहीं कि किस चीज़ के, है ना, वो भी आपको मिले हैं जो कि बिलोंग करते हैं पाला पीरियड के साथ, इसके साथ ओवरलैप करते हैं। So this was about the very important site, one of the probably most important site in the northern India, Chirand. और कभी-कभी क्वेश्चन इसके ऊपर अगर आप Anthropology Optional से हो तो यूपीएससी में ज़रूर पूछ सकता है, uh, या फिर प्रीलिम्स में हो सकता है कभी पूछते नॉर्दर्न इंडिया की कौन सी साइट इसमें से नियोलिथिक साइट नहीं है। आजकल तो प्रीलिम्स में भी ऐसे जो ट्राइबल और Archaeology के क्वेश्चन है साइट से रिलेटेड काफ़ी पूछ रहे हैं, तो जब तक आपकी पकड़ ना हो तो दिक्कत होती है, है ना। अब एक आपके लिए मैंने क्वेश्चन रखा हुआ है, हिस्ट्री को आप पढ़ते हो, Anthropology को नहीं भी पढ़ते हो तो भी आपको ये क्वेश्चन पता होना चाहिए। कमेंट सेक्शन में आप मुझे आंसर कर सकते हो, फैक्ट को आपके चेक करते हैं। कौन सी cultural लेयर जो इंडियन Archaeology के भीतर पाई गई है उसको हम सेकेंड फेज ऑफ अर्बनाइजेशन के साथ भी।
टर्म करते हैं, कॉल करते हैं, है ना। We also call it as second phase of urbanization which is the cultural layer. यानी कि पहला लेयर कौन सा था वो आपको बता देता हूँ, हेल्प करने के लिए हिंट दे देता हूँ। पहली जो लेयर है वो आईवीसी की लेयर है, है ना, और आईवीसी की जो मैच्योर लेयर है वो हमें लगभग छब्बीस सत्ताईस सौ से लेकर के उन्नीस सौ बीसी के आसपास देखने को मिलती है, जब आपको अर्बनाइज कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलता है। लेकिन इस उन्नीस सौ बीसी के आसपास, अठारह सौ बीसी के आसपास अर्बनाइज कैरेक्टरिस्टिक कहीं गायब हो जाता है और उस पूरे पीरियड को हम डार्क एज कहते हैं। और वापस इनका री इमरजेंस होता है, जब होता है तो उस पर्टिकुलर पीरियड को हम क्या कहते हैं वो आप बताइए। ऑलराइट, सो लेट्स सी कि आपको ध्यान रहता है कि नहीं रहता है। एंड अगले वीडियो में will be back with some more interesting topic pertaining to tribal portion और history and archaeology. Till then keep learning, thank you, good bye.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।